टॉप मूवीज़ की टॉप न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। और भाई इस वीडियो में ऐसे काफ़ी मेहनत लगी है तो फिर हम लोग पचास लाइक का एम यहाँ पर करते हैं तो प्लीज़ करा दीजिए। पचास लाइक भाई यार कुछ भी नहीं है, आप इतने लोगों एक क्लिक कर हो जाएगा। तो भाई पहले काफ़ी ख़राब न्यूज़ है, ऐसे kalki से निकल कर आ रही है कि फिर से एक बार kalki की डेट डिले और हो सकती है, क्योंकि जो डायरेक्टर nag ashwin है वो थोड़े से संतुष्ट नहीं है इसके वीएफएक्स से, वो थोड़ा और यहाँ पर काम करना चाहते हैं। लेकिन भाई साहब अगर ये लोग अब इस डेट को और शिफ्ट करते हैं तो फिर यहाँ पर इनको बहुत सारा नुकसान होगा। पहली बात तो इनको डेट्स नहीं मिलेंगी, सत्ताईस जून को अभी डेट है, लेकिन उसके बाद बड़ी बड़ी बहुत सारी मूवीज आ रही हैं निकल कर। एंड दूसरी चीज़, ऑडियंस का गुस्सा बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, ऑडियंस भर भर के गाली देने वाली है, तो फिर मुश्किल है ये तो डेट और डिले करना। लेकिन अगर ये वीएफएक्स से संतुष्ट नहीं है तो यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। इसकी डेट अभी और हल्की सी डिले हो सकती है, इसके थोड़े चांसेस हैं टेन टू फाइव परसेंट। उसके बाद अगर अगली न्यूज़ की बात करें जो कि नितेश त्रिपाठी की Ramayana मूवी के बारे में, जो कि रणबीर कपूर एंड सई पल्लवी एंड यश के साथ होने वाली है। भाई साहब यहाँ पर अब कुछ और न्यूज़ ऐसे निकल कर आ रही है हमारे सामने, जो कि बहुत ज़्यादा शॉकिंग है, बहुत ज़्यादा दिमाग को हिला देने वाली न्यूज़ है। आपने क्या सुना था, इस मूवी की रिलीज डेट कब आएगी? दो हज़ार सत्ताईस में, ठीक है ना। तो उसके अकॉर्डिंग दूसरा पार्ट कब आएगा? यहाँ पर तीन चार साल लग रहे हैं, तो वहाँ पर कितने साल लगेंगे सत्ताईस के बाद? तीस में। अब ऐसा नहीं है भाई यार, सत्ताईस में आपको Ramayana part one and part two दोनों देखने को मिलेगा, क्योंकि कुछ लीक्स एंड अपडेट के अकॉर्डिंग यहाँ पर कुछ ऐसी न्यूज़ निकल कर आ रही है कि नितेश त्रिपाठी एक साथ इसके दोनों पार्ट की शूटिंग कर देंगे। मतलब जो पहला पार्ट होगा इसकी शूटिंग छह सात आठ महीने में खत्म हो जाएगी, फिर दूसरे पार्ट को भी इसी में लपेट कर जल्दी से खत्म कर देंगे। मतलब आप मान सकते हैं कि दोनों पार्ट की शूटिंग दो हज़ार पच्चीस के एंड तक डन हो जाएगी। यस, दोनों पार्ट की शूटिंग। और ऐसे भी न्यूज आ रही है कि तीन सौ सत्तर दिन के अंदर ये दोनों पार्ट की एडिटिंग, वीएफएक्स की सारी चीजें खत्म कर देंगे। सो दो हज़ार सत्ताईस की स्टार्टिंग में आपको Ramayana पार्ट वन देखने को मिलेगा एंड उसी के पाँच छह महीने के बाद पार्ट टू, जो कि थोड़ा अजीब बात भी है। मतलब पहले पार्ट में आठ सौ करोड़ लग रहा है, ठीक है, और दूसरे पार्ट में ये लोग अच्छा खासा पैसा खर्च करने वाले हैं। भाई यहाँ पर आप लोग दो हज़ार करोड़ ऐसे ही खर्चा कर दोगे तो फिर आप एक्सपेक्ट क्या करोगे? अब आपको पूरा भरोसा थोड़ी अपने ऊपर कि आपकी मूवी एकदम हंड्रेड परसेंट ऊपर ही आएगी। मान लो आपने कुछ यहाँ वहाँ कर दिया एंड सीधा नीचे गिरोगे। आराम से लाने का, धीरे से लाने का, लेकिन अच्छा लाने का। बट ठीक है, अच्छी बात है, हमें ज़्यादा से वेट नहीं करना पड़ेगा, एक साल में दो दो मूवीज हमें देखने को मिलेंगी। उसके बाद अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो भाई साहब ऋतिक रोशन की Krrish 4 आने वाली है, आप जानते ही हो, बनेगी, मतलब फिक्स है। लेकिन कुछ लोग अब कह रहे हैं कि ये दो हज़ार पच्चीस में आ रही है और पच्चीस में वॉर टू भी आएगी, तो ऐसा नहीं होता भाई यार, दो पिक्चर एक साल में ऋतिक रोशन नहीं दे पाएंगे, इतनी कैपेसिटी भी नहीं उनके पास। वॉर टू की शूटिंग अभी खत्म नहीं हुई है, अराउंड ही खत्म, पाँच छह महीने बाकी है इसकी शूटिंग चलेगी लगभग। आप ये पूरा साल मान के रखो कि पूरा साल अभी चलेगी शूटिंग। हाँ, ऋतिक रोशन की जो Krrish 4 मूवी होने वाली है उसकी स्क्रिप्टिंग पूरी कंप्लीट हो चुकी है, अब बस जब टाइम होगा तब स्टार्ट हो जाएगी। एंड अभी शायद से ब्रेक पे है ऋतिक रोशन, सब लोग अभी मतलब दो महीने का ब्रेक है, शायद से कोई और प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं ऋतिक रोशन या फिर कुछ और चल रहा है वहाँ। दो महीने बाद प्रॉपर वॉर टू की शूटिंग होगी, जो कि ये पूरा साल तो चलने ही वाली है। अगले साल जाकर फर्स्ट सेकंड या फिर आप मान सकते हो फरवरी मार्च के आसपास इसकी शूटिंग स्टार्ट होगी। फरवरी मार्च के आसपास Krrish 4 की शूटिंग स्टार्ट होगी एंड then फिर उसके बाद एक साल पूरा शूटिंग होगा। फिर आप मान सकते हो कि छब्बीस के एंड तक ये आएगी। तो अभी तो काफी लॉन्ग टाइम है, लेकिन भाई यार टाइम भी इतने में पता नहीं चलता, ऐसे करके खट से भी जाता है, हमें पता भी नहीं चलता। आप लोग अपना ही बचपन याद करो, लगेगा कभी कल की बात ही है।
उसके बाद अगर अगली न्यूज़ की बात करें तो भाई साहब सलार पार्ट टू आने वाली है और इसकी शूटिंग भी स्टार्ट होने वाली है। तो यहाँ पर प्रशांत नील के पास भाई यार तीन तीन वजन है। K G F chapter three N T R वाली मूवी जो जूनियर एन टी आर के साथ करेंगे, I think N T R thirty one उसका नाम है, and Salaar part two. So पहले तो सलार पार्ट टू के उस पर काम होगा। सो अभी तो प्रभास के ऊपर भी ऐसे काफी लोड है। kalki की आने वाली है, वहाँ पर तो कोई काम नहीं है अब इनका, शूटिंग वगैरह सब कुछ खत्म हो चुकी है। अभी तो ये काम कर रहे हैं स्पिरिट पर, जो कि साल के एंड तक आ जाएगी। Then उसके बाद प्रभास अगले साल से स्टार्ट करेंगे सलार पार्ट टू की शूटिंग एंड छब्बीस में जाकर आपको सलार पार्ट टू भी देखने को मिलेगी, जो कि बाप लेवल मूवी होने वाली है। यहाँ पर जो सारे कास्ट थे सलार वन के, उन सबका इंटरव्यू हुआ एंड उन सबने बहुत ही बड़ी बड़ी बातें कही कि सलार पार्ट वन तो बस चुटकी थी, प्रशांत नील अपना असली जलवा तो सलार पार्ट टू के अंदर दिखाएंगे एंड वो जलवा आपको हलवा खाने पर मजबूर कर देगा। एंड I think यहाँ पर मुझे लग रहा है कि खान सार में पहले सलार थे, वहाँ पर उनके किसी लवर वगैरह थी, मतलब ये जो श्रुति हसन है इनसे पहले भी इनकी कोई ऐसे और लवर थी, और राज मन्नार यानी कि वो पृथ्वीराज, इन्होंने कुछ मार काट दिया था या फिर कुछ ऐसा वैसा कर दिया था या किसी ने इल्जाम लगा दिया था, इससे इन दोनों के बीच में ऐसे कंफ्यूजन आ गया जिससे ये लड़ाई स्टार्ट हुई। I think ऐसा कुछ है। एक बात तो है, लड़ाइयाँ हमेशा लड़कियों के कारण होती है। मैं तो कभी नहीं लड़ता, क्या आप लड़ते हो? Subscribe please.